Jamb का क्या मतलब होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Jamb जो है वो चौखट को कहा जाता है, चौखट या स्तंभ, यानी कि जैसे हम कोई भी दरवाज़ा या खिड़की लगाते हैं अपने घर में तो उसके चारों तरफ एक फ्रेम बना हुआ होता है। वो फ्रेम पहले के ज़माने में लकड़ी का होता था, आजकल लोहे का या किसी और मटेरियल का भी बन सकता है। तो उस फ्रेम को जो चारों तरफ किसी भी दरवाजे या खिड़की के होता है या कई बार तीन तरफ होता है, तो उसको Jamb कहा जाता है, यानी कि चौखट या स्तंभ। यानी कि jamb refers to a vertical part of the door frame और window frame. It is the side post और supporting element on the either side of the opening, यानी कि जो दरवाजे के चारों तरफ जो फ्रेम होता है उसको Jamb कहा जाता है। तो इसके बारे में और डिटेल से पढ़ना चाहें तो आपकी स्क्रीन और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप पढ़ सकते हैं और इसको और बेहतर तरीके से समझ सकते हैं।
अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।